हेलो प्यारे बच्चों बच्चों कैसे हैं आप सभी? आई होप कि सभी अच्छे होंगे। बच्चों, आज की इस वीडियो में हम कक्षा एक के विषय गणित के सप्ताह तेईस की वर्कशीट को सॉल्व करेंगे, जो कि उत्तरी दिल्ली नगर निगम के द्वारा दी गई है। बच्चों, आपकी इस वर्कशीट का टॉपिक है गैर मानक इकाइयों के साथ मापन। तो वीडियो को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो शुरू करते हैं। इस कार्यपत्रक में उपयोग की जाने वाली गैर मानक इकाइयाँ तो कौन कौन सी हैं? बालिस्त, पाँव, पेंसिल। प्रश्न है, पेंसिल की मदद से अपनी मेज की लंबाई मापें। तो बच्चों यहाँ पर है मेरी मेज पेंसिल लंबी है। तो बच्चों आप पेंसिल की सहायता से अपनी मेज की लंबाई को मापेंगे और आपकी मेज कितनी पेंसिल लंबी है तो उतनी संख्या यहाँ पर लिखेंगे, जैसे कि मेरी मेज सात पेंसिल लंबी है। अब बच्चों नेक्स्ट है, बालिस्त से अपनी पुस्तक की चौड़ाई को मापें। तो बच्चों बालिस्त आप देख सकते हैं, एक हाथ की इस तरीके से आप चौड़ाई को मापेंगे हाथ के द्वारा तो उसे क्या कहते हैं? बालिस्त कहते हैं। जैसे कि मेरी पुस्तक दो बालिस्त चौड़ी है, तो बच्चों आप अपने हाथ से अपनी पुस्तक को नाप कर यहाँ पर लिखेंगे। नेक्स्ट है, अपने पाँव का उपयोग करके अपने घर पर किसी भी कालीन की लंबाई मापें। तो बच्चों जैसे कि यहाँ पर आप देख रहे हैं इन पाँव को, तो बच्चों आपको किस तरीके से अपने घर पर किसी भी कालीन की लंबाई को मापना है और यहाँ पर लिखना है। जैसे कि इस कालीन की जो लंबाई है वो क्या है, अट्ठारह पाँव लंबा है, तो यहाँ पर अट्ठारह है। नेक्स्ट है, अपने पाँव का उपयोग करके अपने बिस्तर की लंबाई मापें। तो बच्चों इसी तरीके से आप जैसे कि यहाँ पर ये बिस्तर है, इसकी आप लंबाई मापेंगे। जैसे कि मेरा बिस्तर पंद्रह पाँव लंबा है, तो आप अपने बिस्तर की लंबाई माप कर लिखेंगे। नेक्स्ट है, बालिस्त से फ्रिज की चौड़ाई को मापें। तो बच्चों यहाँ पर ये फ्रिज है, तो बच्चों यहाँ पर ये जो फ्रिज है कितने बालिस्त चौड़ा है, तो बच्चों आप इस तरीके से इसकी चौड़ाई को मापेंगे। फ्रिज जो है छः बालिस्त चौड़ा है, तो बच्चों आप अपने फ्रिज को नाप कर लिखेंगे। नेक्स्ट है, बालिस्त से किसी भी बाल्टी की ऊंचाई को मापें। तो बच्चों आप इस तरीके से ऊंचाई को मापेंगे। इस बाल्टी की ऊंचाई चार बालिस्त की है, आप अपने घर की बाल्टी को नाप कर यहाँ लिखेंगे। नेक्स्ट है, पेंसिल से अपनी टी शर्ट की चौड़ाई को मापें। तो बच्चों आप इस तरीके से पेंसिल की सहायता से टी शर्ट की चौड़ाई को मापेंगे। तो बच्चों ये जो टी शर्ट है दो पेंसिल चौड़ी है, तो आपकी कितनी है, आप अपनी टी शर्ट को पेंसिल से नाप कर लिखेंगे। नेक्स्ट है, उपरोक्त प्रयोग में लाई गई गैर मानक इकाइयों में से कौन सी आकार में सबसे लंबी है? उत्तर क ख ग या ग के रूप में खाली बॉक्स में लिखें। तो बच्चों यहाँ पर क्या क्या है, बालिस्त, पेंसिल, पाँव। तो बच्चों इनमें जो सबसे लंबी मानक इकाई है वो कौन सी है? ख, इट मीन्स पेंसिल है। तो बच्चों यहाँ पर लिखेंगे गैर मानक इकाई जो आकार में सबसे लंबी है वो है पेंसिल, तो यहाँ पर ख लिखेंगे।
जीवन कौशल, पिकनिक योजना। विद्यालय ने छात्रों को एक दिन के लिए चिड़ियाघर भ्रमण पर ले जाने की योजना बनाई। कक्षा के छात्रों ने पचास रुपये घर से लाने का फैसला किया ताकि भ्रमण का आनंद लेने के लिए अतिरिक्त खाद्य पदार्थ खरीद सकें। उसके लिए उन्होंने कुछ खाद्य पदार्थों को उनकी मूल्य के साथ सूचीबद्ध किया है। तो बच्चे यहाँ पर है केला पाँच रुपये का, फ्रूटी है दस रुपये की, चॉकलेट पाँच रुपये की, चिप्स है दस रुपये के, बिस्कुट कितने रुपए के हैं दस रुपये के, सेब है एक पंद्रह रुपये का और आइसक्रीम है दस रुपये की। अब बच्चों यहाँ पर प्रश्न है पचास रुपये खर्च करने के लिए वस्तुओं की क्रम संख्या लिखें। तो बच्चे यहाँ पर वस्तुओं की क्रम संख्या लिखनी है हमें। तो ये है बच्चों क्रम संख्या फर्स्ट, सेकंड, ये है बच्चों फोर्थ, one two four six seven. अब बच्चों वन नंबर पर जो थिंग है कितने रुपए की है फाइव, सेकंड पर टेन की है, फोर्थ नंबर की टेन की है, सिक्स नंबर पर फिफ्टीन की है और सेवन नंबर पर टेन की है। तो बच्चों सारे प्लस कर कर कितने हैं five and ten, fifteen and ten, twenty five and fifteen, forty and ten, fifty. तो बच्चों यहाँ पर कितना है फिफ्टी। अब ऐसे ही बच्चों नेक्स्ट है पैंतालीस रुपये खर्च करने के लिए वस्तुओं की क्रम संख्या लिखें। तो बच्चों कितने रुपए खर्च करने हैं पैंतालीस। तो पैंतालीस में कौन कौन से क्रम की चीज़ें आएंगी तो बच्चों उनका यहाँ पर वैल्यू लिख लेंगे और यहाँ पर क्रम संख्या। तो बच्चों यह है एक तीन चार छः सात। तो बच्चों एक नंबर की जो थिंग है वो है पाँच रुपये, तीसरे नंबर की है पाँच रुपये की, चौथे नंबर की दस रुपये की और जो सिक्स नंबर पर है वो है बच्चों फिफ्टीन रुपये की और सेवन नंबर पर क्या है आइसक्रीम वो है दस रुपये की। तो बच्चों प्लस करने पर कितने होंगे five and five ten and ten twenty, ten thirty and fifteen forty five. तो बच्चों आप इस तरीके से इसे कंप्लीट करेंगे। संस्कार शाला, छोटी छोटी पर बड़ी बातें। सफलताओं की कुंजी बाधाओं पर नहीं लक्ष्यों पर ध्यान केंद्रित करने के लिए है। खाने पीने में आज आप लेंगे अपने परिवार के साथ अंकुरित सलाद। गतिविधि, अपनी माँ के लिए एक अंकुरित सैंडविच बनाएंगे। तो बच्चों अंकुरित जैसे कि चने होते हैं बच्चों, दाल ले सकते हैं, उसे अंकुरित करके आप अपनी माँ के लिए सैंडविच बनाएंगे। खेल खेलेंगे आप आंख मिचौली का। दैनिक दिनचर्या, निम्नलिखित आदतों को अपनी दिनचर्या में शामिल करें। अपने माता-पिता का अभिवादन करके अपने दिन की शुरुआत करें। अपने दांतों को दिन में दो बार ब्रश करें। प्रतिदिन स्नान करें। खूब पानी पिएं और संतुलित आहार लें। अपने चेहरे को छूने से बचें और अपने हाथों को बार-बार धोएं। अपना गृह कार्य समय पर पूरा करें। बच्चों यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर करना ना भूलें और यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.